अगर आप अपने मन को देखें, अगर आप अपने व्यक्तित्व को देखें, जिसे आप मैं मानते हैं, आम तोर पर जिसे आप व्यक्तित्व कहते हैं, वो मूल रूप से कब्स के विभिन स्तर है, मुझे ये पसंद नहीं है, मुझे इससे नफरत है, मैं ये नहीं कर सकता, मैं वो नहीं कर सकता, मुझे बस यही पसंद है, मैं उसे पसंद नहीं कर सकता, अलग-अलग स्तरों का कब्स ये कब्स क्यूं होता है? शारिरिक अर्थों में कब्स का अर्थ है, एक मार्ग सिकुड गया है यहां ये एक इनसान के मन और चेतना का सिकुड जाना है यानि वे अटक गए हैं जीवन का मुक्त प्रवाह नहीं है प्रवाह में रुकावट है क्योंकि जीवन का अनुभव करने की आपकी क्षमता सिर्फ आपके शरीर और मन के साधनों से है शरीर या मन के किसी तरह से सिकुडने का मतलब है कि जीवन का अनुभव करने की आपकी क्षमता को भी कब्स हो जाता है ये कई तरीकों से होता है आप हैरान होंगे आप मेंसे कई लोग सोचते हैं कि आप उन चीजों से बाहर निकल चुके हैं लेकिन जब आप दस साल के थे तब आपके मामा मेरा मतलब आपके अंकल आपके मामा ने कुछ कहा उन्होंने आपको बेवकूफ कहा अब आप पचास के हैं लेकिन फिर भी 40 साल पहले उन्होंने आपको बेवकूफ कहा था या भी आपको परिशान करता है जब भी आप उनका चेहरा देखते हैं उन्होंने मुझे बेवकूफ कहा था ये इसी ही अधिक खरोंचे और घाव अपने ऊपर लिये फिरते हैं और ये शारिरिक घाव नहीं हैं जो ठीक हो जाएं क्योंकि ये घाव आपने खुद अपने आपको दिये हैं इन्हें जीवन के अनुभव का तमगा माना जा रहा है इसलिए वे नहीं जाते इस वजह से मुझे ये आदमी पसंद है, मुझे ये आदमी पसंद नहीं है, मुझे इस व्यक्ति से प्यार है, मुझे इस व्यक्ति से नफरत है, मैं इसे बरदाश्ट नहीं कर सकता, ये सब हुआ है अगले 24 घंटे आपको ये करना चाहिए मैं सभी मामा, दोस्त, दुश्मन, बखवास आपको उनसे ये नहीं कहना है कि मैं आपसे प्यार करता हूँ ये ज़रूरी नहीं है अपने भीतर आपको हर चीज के प्रती एक संपून स्विकृती के भाव में आ जाना चाहिए तो किसी ने कुछ कहा, किसी ने कुछ किया, किसी ने आपके पैर पर पैर रखा, किसी ने आपके सिर पर पैर रखा 24 गंटे एक छोटा सा नुस्खा बस 24 गंटों के लिए हर चीज के प्रती एक संपून स्विकृती में आ जाए आपकी मानसिक चीजें आपकी भावनात्मक चीजें आपकी शरिरिक चीजें हर कमभख्थ चीज और समाजिक चीजें बस उन्हें वैसे का वैसा स्विकार करना आपको किसी के साथ कुछ नहीं करना है बस अपने भीतर अगर आप बस इतना करते हैं तो जीवन और भी बड़े पैमाने पर घटित होगा